हरियों मैं योगाचार्या भारती मेरे चैनल शीव योगीनी में आप सभी का फिरसे एक बार स्वागत है तो दोस्तों जैसे कि आप सभी देख रहे हैं कि सर्दिया धीरे धीरे बढ़ रही हैं और मौसंँ चेंज हो रहा है और मौसम के change होने के साथ साथ जैसे की आप सबी को feel होने लगा होगा थोड़ा बहुत cold सर्दी जुकाम और जैसे की viral धीरे अब फैलने लग जाएगा तो इसको आप किस तरीके से ठीक कर सकते हैं यदि आपको थोड़ा बहुत सर्दी जुकाम स्टार्ट हो चुका है तो मैं आपको दो बहुत ही सरण उसके बतारियों घरेलू नुसके जो कि आप करके खुद ही अपने घर में अपने डॉक्टर बन सकते हैं देखें आपने करना क्या है सबसे पहले अपने कीचन की तरफ जाना है मैं आपको बहुत ही अच्छी चीज बतारियूं जो कि मैं नोट किया के लिए आप इसको नोट कर लीजी और इसको जरूर आजमाईएगा आप देखेंगे कि ये दी आप ऐसा करते हैं तो ये सर्दी जुकाम की जो आपको प्रॉब्लम स्टार्ट हो चुके बिल्कुल दूर हो जाईगी देखें आपने लेना है देशी की सभी के घर में होगा 10 ग तो ध्यान से फिर से सुनेगा एक बार 10 ग्राम आपको देशी घी लेना है 2 मिली लीटर आपको लेना है अद्रक करस और धाई नग लेनी आपको काली मिर्च और 5 ग्राम गुड उसके अंदर डालना है और उसको आपने अच्छे से पका देना है पानी के अंदर अब इसको पका करके आपको क्या करना है खाली पेट सुभा आपको तीन दिन तक इसको लगातार लेना है आप देखेंगे कि सर्दी जुकाम की जो समस्या आपको हो रही और बिल्कुल छूमंतर हो जाएगी इसके साथ ही आप एक और उपाई कर सकते यह भी बहुत इजी उपाई है इ इतने सर्दी जुकाम को विल्कुल ठीक कर सकते हैं बीदि आपको सर्दी जुकाम खासी इस बदलते मौसम में सर्दी के मौसम में होने लगा है तांप क्या करना चाहिए आपको 2 ml अद्रक का रस लेना है और 1 ml लेना आपको तुलसी का अर्क या निए तुलसी का रस और साथ इसाथ 5 ml आपको लेना है शहद यानि की हनी और इसको आपको मिलाना है एक साथ और इसको आप 5-5 घंटे के अंतराल में लेते रहे और इसके उपर से आप गुर्णगुना पानी पीलेंगे तो और भी आपके लिए अच्छा रहेगा इन दोनों में से कोई भी एक नुस्का यदि आप करते हैं तो डेफिनेटली आपका जो ये सर्दी जुकाम खासी की जो समस्या है बिल्कुल ठीक हो जाएगी तो आप इसे ज़रूर आजमाईएगा और आप देखेंगे कि ये बहुत थी ज्यादा असरदारक नुस्का है और आप पे बहुत ज़दा असर करेगा और जैसे कि ये मौसम बदर रहा है बहुत ज़दी दीरे-दीरे होने लगी है सर्दी जुकाम खासी की समस्या बिल्कु ठीक हो जाएगे